हमारे प्रदान मंत्री जी ने हम तमाम एंडिये के साथियों को ये लक्ष बाद में दिया कि आपको 400 सीटे जीत कर आपको लाना है पर उससे पहले ये संकल देश की जनता और विशेश तोड़ पर हमारे बिहारी साथी ले चुके हैं कि पुना तीसरी बार मौजूदा प्रद बार मंत्री बना दाए आज यही बस एक आगरा अज यही एक आगरा पुना आप लोगों से करने आया हूं चुनाव की पूर संध्या है नामंकन का दौर शुरू हो गया और आज मैं जिस नामंकन के लिए आया हूं वह पुना मेरे लिए बहुत खास हैं मेरे परिवार के मेरे साथी, मेरे भाई, अब छोटे भाई, बड़े भाई, वो अनों बाद में भैकर लेगे, विवेक धाकर जी, आज मुझे इमानदारी से बहुत खोशी है, और मैं इंडिये के तमाम साथियों को विशेश तौर्ट पर धन्यवाद हूगा, जिस तरीके से इनोंने प्रत्य प्रत्याशी के रूप में, अभी भी मौझूदा सांसद है, पर जब लोग सभा में जाकर आप लोगों के विशेश को उठाने का काम करेंगे, आप लोगों की समस्याओं का समाधान करने का काम करेंगे, तो मुझे उमीद ही नहीं, विश्वास है कि इनमें वो जुझारू इनमें वो तक पढ़ता है, हम लोगोंने पिछले कुछ समय बिताए, एक बार के लिए आप सबसे शमा भी चाहूंगा, भाफी भी चाहूंगा, कि पिछली बार आया था जिसके लिए, कही न कही चूख हमसे भी हुई, पर आज आपको और पूरी जंता को ये विश्वास द जब्च पला क दाए, आथा हम लोगों चाहा चार सो पार के लक्षे के अम लोगों बात कर दाए, एसे में, विआर की 40 की 40 सीट में है तो बूर्ड, जरूरी है विआर की 40 की 40 सीटे जीत कर, हमारे पर्हान मंत्री आदानीय नरेंद्र मोदी जी की झोली मिल ए, ताकि जिस मजबूती से हमारे प्रदान मंतरी médico देश का नेत्र तो कर रहे हैं? जिस मजबूती देश को वो मजबूती प्रदान करने का कारे कर रहे हैं? आज एक भारतिय होने के नाते भईया हम सबको गर होता है अब देश के किसी कोने में चले जाया है तो भारत की गवरभ गाता वो गाते नहीं ठकथे यह स्वाबी मान यह अभिमान हमें हमारे प्रधानिया नरेंद्र मोधी जी ने देने का मैंदा हुमारे प्रधानियन मंत्री जी ने हर खेटर हर वर के विकास की चिंदा हुआ सबसे पहले तो देश की अर्थ व्यवस्ता जो आज से दस साथ पहले तक गया हम में से किसी को नहीं पता दी कि कहा जा रही है कौन से नमबर पर हैं कौन से पाइदान पर है अज़ाज सोचिए दुनिया की किसी एक कॉंटिनेंट की नहीं पूरी दुनिया की जितने भी देश है उसमें पाचवी सबसे बड़ी अर्थ व्यवस्ता भारत की है ये हम लों के लिए गर्थ की बात अब रिदान मंत्री जी का लक्ष है कि अगले पास सान भी इसको तीसरी सबसे बड़ी अर्थ व्यवस्ता बनाना जब राजे का राज़ा जो बढ़ता है तो हर छेत्र का आर्थिक विकास होने लगता है और जब हर छेत्र का आर्थिक विकास होता है तो हर गरीब व्यक्ती के हाथ में जादा पैसा आता है उसकी प्रती व्यक्ती आय बढ़ने लगती है और धीरे धीरे वो विक्ती मुख्य धारा के साथ जुड़ने लगता है ये सोच हमारे प्रधान मंत्री ने जहाँ एक तरफ महिलाओं की चिंता कर उनके स्वास की चिंता कर उज्वला योजना लेकर आए तो देश का कोई भी विक्ती आर्थिक संकट की वज़ा से इलाज से आयुश्मान की योजना भी लेकर जहां हमारे प्रधान मंत्री जी ने सुरिश्चित किया कि सरथबर हमारा देश तुरक्षित रहे तो उन्होंने ये भी सुरिश्चित किया कि अंतरिश्के माद्यम से भी देश में विकास होता रहें तक्नी की रूप से हम लोग आगे पिछले दस सालों में प्रधान मंत्री जी ने हमारे देश को आगे लेकर जाने का काम किया और आज जब हम लोग 400 पा का नारा देते हैं तो बिहार की 40 सीटे में तपून इसले हो जाती है क्योंकि बिहार की आज की परिस्तिती आज जिस तरीके से बिहार में डवल इंजन की सरकार है जहां एक तरफ देश में अंडिये गरबंदन का नेतरत और अंडिये की सरकार का नेतरत और हमारे प्रधान मंत्री जी कर रहे हैं और प्रधान मंत्री जी जिस हिम्मत के साथ, जिस साहाज के साथ वो बार बार डबल इंजन की सरकार का वो आवान करते हैं, उसका उधारन भगल के राज उत्तर प्रदेश में हम लोगों ने देखा। कितना जरूरी है केंद्र की सोच वाली सरकार राज्य में भी हो, ताकि जो विरोधा भास है उसको समाप किया जा सके, और आज हमारे प्रदेश का ये सोभाग्य है कि एक लंबे समय के बाद हम लोगों को वो डबल इंजन की सरकार मिली, ऐसे में जरूरी है कि अब ये डबल इ 2019 में जब आप सबने तमाम परिस्तियों के बावजूद बिहार से 40 में से 49 सीटे आप लोगों ने जीत कर दी थी, उस वक हमारे गड़बंदन में महस तीन दल थे, भारतिय जन्दा पार्टी थी, लोग जन्शक्ती पार्टी थी, जन्दा जल युनाइटेट थी, पर आज ह हमारे गड़बंदन में दो और मजबूत दल चुड़ें, जहां एक तरफ लाराश्टिये लोग मोर्चा, हमारे आदर्श, हमारे अभी भावोज, आदर्णी उपेंदर कुश्वाजी के आने से हम लोगों को मजबूती मिली है, तो वहीं पूर मुक्य मंत्री, आदर्णी जीतर रामाजी जी की पार्टी के आने से भी हमारे गड़बंदन को एक नई ताकत मिलने का काम हुआ, ऐसे में ये विश्वास हम सब का है, कि ऐसे में बिहार की 40 की 40 सीटे जीत कर, हम लोग पुना हमारे प्रधान मंत्री जी को देश का प्रधान मंत्री बनाने का काम और जो कारे बिहार में हम लोग से अपेक्षित हैं, जो सोच हम लोगी है, बिहार को एक विक्सेत राज्य बनाने को लेकर, जो सोच हम लोगी है, बिहार को फॉर्स और बिहारीों को फॉर्स बनाने को लेकर, उस सोच को हम लोग धरातल पर उतार सकेगे। पर 19 तारीक को आप सब अपने अपने गाव अपने अपने घर से अरोस फडोस रिष्टेदार अपने तमाम साथियों को लेकर 19 तारीक को अपने अपने मद्दान केंद्र में जाएगा और वहां पर जाकर कमल शाफ पर बटन दबाकर आप लोग मेरे भाई विवेक जी को कि अव्मार एक्षी हो ऺाई, आंपने अपने यह जाएगां के आप लोग यद्धाओ के आप लोगा, एक टोका को आप दोगाकर आप जेलिए, आप बड़ीक के लिए कर मने जीनंदावाण, जीनदावाण, लीनदावाण!